Welcome to English for all. आज हम पढ़ेंगे Heaven if you are not here on earth. इस पोएम को लिखा था Kuvempu ने। Kuvempu का रियल नेम है KV Puttappa, लेकिन ज़्यादातर लोग इन्हें इनके पेन नेम से जानते हैं और इनका पेन नेम था Kuvempu. दोस्तों, ये पोएम ट्रांसलेशन है एक कन्नड़ पोएम की जिसका नाम है स्वर्गवे भूमियोलिरंदिरे नीनू। ये जो पोयम है, इस पोयम की ट्रांसलेशन है जो मैं आज आपको पढ़ के सुनाऊंगा। दोस्तों, इस पोयम में जो पोएट है उसका ऐसा मानना है कि मैंने गॉड को नहीं देखा, मैंने कभी जन्नत को नहीं देखा, कभी गॉड को नहीं देखा, फरिश्तों को नहीं देखा, इसलिए जो चीज़ मेरे सामने है मैं उसको मानता हूँ। जैसे नेचर मेरे सामने है, मुझे दिख रहा है, मुझे सूरज दिख रहा है, चांद दिख रहा है, ठीक है, तो मैं इसको गॉड मानता हूँ। मैं समझता हूँ कि जो जन्नत है वो ये दुनिया है, क्योंकि दुनिया मेरी आंखों के सामने है। इसी तरह मेरे सामने इंसान है, इसलिए मैं इंसानों को फ़रिश्ता मानता हूँ और मैं समझता हूँ कि इंसानों में ही गॉड बसा हुआ है। मैं आपको पूरी पोएम लाइन बाय लाइन समझाता हूँ अभी, ताकि आपको अच्छे से समझ में आए और बहुत ही ईजी लैंग्वेज में आपको पूरी पोएम समझाऊँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। Heaven, if you are not here on earth, where else could you be? Poet कहता है कि जन्नत जो है ना, वो इस दुनिया में ही है। ये दुनिया इतनी खूबसूरत है, मुझे नहीं लगता कि इस दुनिया से भी ज़्यादा कोई और ख़ूबसूरत जगह है। और जन्नत भी इसी दुनिया में है। अगर जन्नत इसमें नहीं है, अगर जन्नत यहाँ पर नहीं है इस दुनिया में, तो फिर ऐसी कौन सी जगह है जो इससे भी ज़्यादा खूबसूरत है, जहाँ पर जन्नत हो सकती है। घुमा फिरा कर पोएट बोलना चाह रहा है कि जन्नत दुनिया में ही है। If we ourselves can not be God, then there can be no gods. Poet को ऐसा लगता है कि गॉड भी हमारे अंदर ही है, हमारे अंदर गॉड बसा हुआ है। If we ourselves aren't heavenly names, the names are not elsewhere. और फरिश्ते भी आपको कहीं और नहीं मिलेंगे दोस्त, आपके अंदर ही फरिश्ते भी मौजूद हैं। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, पोएट को ऐसा लगता है कि उसने कभी गॉड को नहीं देखा, जन्नत, फरिश्ते, इन सभी को उसने नहीं देखा, लेकिन उसने नेचर को देखा है, उसने इंसानों को देखा है। तो पोएट के हिसाब से जन्नत अर्थ है, गॉड भी हमारे अंदर बसे हुए हैं और फरिश्ते भी हम लोग खुद हैं।
While this roaring stream rushes fast, rolling surf at the edge of waves, the tender sunshine leaned on the verdant gardens, and then the gentle sun make the earth heaven. दोस्तों, इन लाइंस में पोएट नेचर की तारीफ़ कर रहा है, नेचर की खूबसूरती को बयां कर रहा है। पोएट कहता है कि समुंदर की लहरें शोर मचाती हुई लहरती हैं और जो सूरज है उसकी किरणें बगीचों पर पड़ती हैं। मतलब जो इस दुनिया में हरियाली है वहाँ पर सूरज की किरणें पड़ती हैं और ये सीन बहुत ही खूबसूरत लगता है और इस तरह सूरज इस दुनिया को जन्नत बना देता है। In the splendor of harvest and of moonlight, heaven lies all over, imbibing and spilling the song of nectar, the poet does create heaven on earth. दोस्तों, पिछले वाले स्टैंजा में पोएट ने सूरज की तारीफ़ करी थी और लास्ट वाले स्टैंजा में पोएट चांद की तारीफ़ कर रहा है। पोएट कहता है कि जब रात के अंधेरे में चांद की चांदनी खेतों पर पड़ती है
और नेक्टर भिनभिना रहा होता है। नेक्टर एक तरह का कीड़ा होता है, अभी जो आपकी स्क्रीन पर आ रहा है इसे नेक्टर बोलते हैं।
वो नज़ारा बेहद ही खूबसूरत होता है। और अगर ये जन्नत नहीं है तो फिर क्या है? अगर यहाँ पर जन्नत नहीं हो सकती तो फिर कहाँ हो सकती है? तो इस तरह से पोएट ने नेचर की बहुत ही खूबसूरत तरह से तारीफ़ करी है। छोटी सी खूबसूरत पोएम है, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। जय हिंद।